दो दिन पहले हम गुस्तों को कर रहे थे चैंपियन्स टॉफी के उपर मैं देख रही थी कि कुछ सोर्सिस ये भी बता रहे हैं कि मुश्किल है कि पाकिस्तान के अदर चैंपियन्स टॉफी हो हो सकता है कि वाकी में शिफ्ट हो जाए किसी हाईविड मॉनल आपकी मनमानिय इसी तरह जारी रही कि हम यहाँ पे नहीं आएंगे हम वहाँ पे नहीं जाएंगे यह चैंपियन्स टॉफी दो हजार पच्चिस का पूरा हमारे आज से निकल गया हमारी ताकत इतनी भी नहीं थी आई सी सी का बहुत बड़ा प्लैन जो के बन रहा है वो बन रहा है यहाँ पर पूरी की पूरी चैंपियन्स टॉफी पाकिस्तान से चीनने का और यह पाकिस्तान के लिए बहुत बड़ा सदमा होगा वाई बारतिये खिलारी पाकस्तान नहीं जा रहे हैं क्रिकट खेलने के लिए पाकस्तान को लग रहा है खाने को कुछ नहीं आटा नहीं बचा है और क्रिकटर भी नहीं आएंगे तो वहां के क्रिकटरों की हिस्ति और खराब हो जाएगी कमाई कैसे होगी, वहां मैच नहीं होगा, अगली तस्वीर दिखाई, पूर्फ क्रिकेटर जावेद मियादार, भारत को हेकली दिखा रहे हैं, कह रहे हैं, ICC को भारत को बाहर कर देना चाहिए, सुनिए जरा, उनकी मुसीबत हो जाती ही जा भात ने तो, उदा इंडिया जो भारत के लावा कोई और काबिन उनके आगे आगे कर देना नहीं है, लेकिन भारत को बड़ा एड्वांटेज ये कि भारत कई क्रिकेट बोर्ट को अपने साथ वा नेधिंग में मिला सकता है, उनकी हाक में बयान दिलवा सकता है, मैंने, चंपियन टॉफी 25 को लेकर ICC का मि अदाग बड़क गए और बोलने लगे कि BCCI सभी बोर्ट को खरिद लिया है, इसे कारण कोई भी टीम पाकिस्तान में चंपियन टॉफी खेलना नहीं चाहरे हैं, तो आएकर सबस्ब पहले करते हैं इस वीडियो को वाज़, अब सवाल यहाँ पर यहाँ आता है कि हम कितना सांस ले सकते हैं, स्टैंड ले सकते हैं कि नहीं ले सकते हैं, आइसे सी कितना हमारे साथ खड़ा है, दूसरी टीम में कितना हमारे साथ खड़ी हैं, अनफॉचनटली दूसरी टीम में आपके साथ नहीं खड़ी, अनफॉचनली आइसे सी भी आपको इतना बैक नहीं करेग तो किया चीज़ पर जो है वो अब प्राब्लम करेगा फिर दूसरा कभी आज तक ICC इवेंट हाइबरिड मौडल पर हुआ ही नहीं है तो इस बर कैसे होगा फिर अगर होता है अगर पाकिस्तान क्रिक्ट बोट ने मुझे लत्या मुनीर साब वलती की थी ये शेकब में हाइबरिड मौडल की रा दिखाकर पूरी दुनिया को और अपने लिए भी तो मुझे लगता ICC भी पाकिस्तान को रा दिखा रहा है फिर रागे के लिए बिलकुल दिखा रहा है और दुसी चीज़ ये कि देखें आपने एक बात की रहा है आई सी थी पाकिस्तान इस वक्त जो है ना तहना तो है इसको आपको बात माननी पड़ेगी बिलकुल पाकिस्तान इस पोजिशन में नहीं है कि दो तीन क्रिक्ट बोट उसके साथ हो और भारत के लावे साथ किसी की भी पोजिशन नहीं है नहीं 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 है अपने साथ बहुत सारे बोट को मिला सकता है नहीं है लेकिन भारत को जो बड़ा एडवांटेज ये कि भारत कई क्रिकेट बोट को अपने साथ फॉर निदिंग में मिला सकता है उ अगर नहीं जाता तो तन्हा रह जाता है, जाता है तो फिर आपको वो नहीं आते, आपको हैबिर्ट मॉडल मानना पड़ेगा, आपको अगले साल वहाँ पे टी टूइंटी वर्ल्ड कप दो अधाश भीस में जो है, उसमें भी खेलने जाना पड़ेगा, तो उसका मतलब है क हमारी अपनी कोई से नहीं है, आईसेसी स्टेंड नहीं ले सकता, इस वक्त, आईसेसी के एक वाफ दाया था पाकिसान मनाने के लिए कि आप जाएं, और डियाई वर्ल्ड कप खेलें, इस वक्त उनका भी काम है कि ये भी जाएं, जाके भारत को अगर ऐसी कोई चीज़ होत अगर रहा हमवार के लिए कोशिश की जा रही है, मीडिया के थूरू, गुलाम उर्तदा, मतलब क्या इतने करेसिज़ होगा पाकिसान क्रिकर बोर्लास में कोई बात होती है, और हम इस वद तक जाएं कि देखें जी, चैंपिन स्टॉफ योगी तो पाकिसान में होगी, अनिमस डिसीजन के ओपर जाए जाएं वो ता वो फिर बारत के हक्मी बाद जाती दिखाई देती है, बट हम क्या तियारी करके गें, आपके पस क्या खबरे हैं, जब मौसी नक्वी साब इजास से बैठे होंगे, तो उनके देन में और उनके पास प्लाइंज हैं, वो क्या पाकिसान के एक्स क्रिकेटर्स और पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड पी सी बी ने गुठने ठेक दिये, बी सी सी आई के आगे और हिंदुस्तान क्रिकेट बोर्ड के आगे, और बोल रहे हैं कि भाई साब ऐसा ना करें, अगर आप पाकिस्तान नहीं आए, अगर हिंदुस्ता पाकिस्तान के टीम पाकिस्तान नहीं आई और वो चैंपिन ट्रोफी के मैच इस पाकिस्तान में नहीं खेली तो पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ट को 20 million dollar का नुकसान होगा यानि कि वो बोलें कि हमें 20 million dollar का नुकसान होगा कि भाई क्या फाइदा इतने मैनों से बतमासियां कर रहे थे और आप बोले हो कि हमें नुकसान हो रहा है पहले बतवासियां कर रहे थे अगर नहीं आता तो मत ना आए भाड़ में जाए यह करें वो करें हम देख लेंगे हम 26 में नहीं जाएंगे अब बोलते हैं कि यार ऐसा ना करो हिंदुस्तान को आना जरूरी है अगर हिंदुस्तान नहीं आया तो भाई बहुत बड़ा नुकस किलमे हैं पहले से बड़े लोस में जा रहे हैं पहले से जो है हम स्ट्रगलिंग कर रहे हैं यह पाकिसान करकेट बोर्ड बोलती है खाने को तो है नहीं लेकिन हेकली दिखाने को बहुत कुछ है पाकिस्तान को लग रहा है खाने को कुछ नहीं आटा नहीं बचा है और क्रक किट्रों की इस्ति और खराब हो जाएगी कमाई कैसे होगी वहां मैच नहीं होगा अगली तस्वीर दिखाई पूर्फ क्रिकेटर जावेद मियादाद भारत को हेकली दिखा रहे हैं कहरें भारत का क्रिकेट खत्म हो जाएगा ICC को भारत को बाहर कर देना चाहिए गायब हो खाने को नहीं है दाने चले भारत को हेकली दिखाने चोटा मू बड़ी बात जावेद मियादाद भारत को चुनोती दे रहे हैं भारतिये शेरों को ललकार रहे हैं इत मियादाद को मिर्चीस लिए लगी कि भारत ते पाकस्तान में खेलने से मना कर दिया और पाक क्रिकेट खत्म होने की कगार पर पहुच जाएगा मोदी की अगवाई में एक तरफ पूरी दुनिया में भारत का डंका बज रहा है तो रोहित और विराट जैसे सितारे क्रकेट में अपनी चमक दिखा रहे हैं उन पर पैसों की वारिच हो रही है तो ही पाकिस्तान में सरकार और खिलाड़ी दोनों की हालत न रख जैती है चैंपियंस टॉपी के उपर तो आपने भी कहा कि मतलब कुछ भी हो सकता है कुछ चीज अभी फाइनल नहीं है मैं देख रही थी कि कुछ सोर्सेस यह भी बता रहे हैं कि मुश्किल है कि पाकिस्तान के अदर चैंपियंस टॉपी हो सकता है कि वाकी में शिफ्ट हो जाए किसी हाइबर्ड मॉडल पीसी भी कहता है कि नो हाइबर्ड मॉडल मतलब चैंपियंस टॉफी जो है वो पाकिस्तान में होगी लेकिन सोर्सेस जो है वो कुछ और बता रहे हैं सोर्सेसे कहने पर तो मतलब चीज़ें नहीं होती है तो पीसी बीने जो कहना वही होना है आई सीच के फैसलें होंगे व सब्सक्राइब हो सकती है तो मतलब हम कहां स्टैंड कर रहे हैं मतलब हम तो आते हैं टॉर्णमेंट से पहले पाकिस्तान टीम कर रहा था लेकिन इनने अपने पावर दिखाये था और सिरलंका ने एसी तरीके से चंपियन टॉफी 25 जो पाकिस्तान ही होस्ट करने वाला था अब इन यूई में सिफ्ट करा दिया गया है और यूई में ही चंपियन टॉफी 25 खेला जाएगा जिस तरीके से टीम इंडिया ने वहाँ जाने से इंकार कर दिया इसके बाद सारे टीमों ने कहा दिया इंगलेंड हो अस्टेलिया हो या सभी टीमों जो चंपियन टॉफी खेलने वाले उन सभी ने इंकार कर दिया है कि हम पाकिस्तान में जाकर चंपियन टॉफी नहीं खेलेंगे तो यह सुनकर जावेद मियदाद कर रहे हैं कि इतना पावर्फुल है कि सभी कि सभी बोट को खरीद लिया है और ओपोई भी इंडिया के खिलाप नहीं जा सकते है पाकिस्तान के खिलाप सारे बोड हो गए हैं तो ऐसे में चंपियन टॉफी दोजार पचीस पाकिस्तान में होना नमुंकिन लग रहा है तो आपको क्या लगता है वाकई में पाकिस्तान में चंपियन टॉफी दोजार पचीस नहीं होगा यदि आपको लगता है तो आप मु